या बहुत सारे लोग घरों में की तावीच लड़ लड़काते हैं बाज लोग बाजू पर बांगते हैं तक्ये के नीचे रखते हैं तावीज बना गरके या बहुत सारे लोग भरों में भी तावीज लड़काते हैं ये सारे ही अक्साम तावीज के हमारी शरीयत में खराम है और तावीज की खुरमत की सरीष दलीलें आई गिरलाम। निएे अधिनार मुझूद है चाहे वो तावीज खुल गृ kicking लिकर के बनाए जाए या खुल और किसी चीज़ को लिकर के तावीज बनाए जाए सारी ही गिस में तावीज की हराम है अल्हे की एक हधिस है कि जिसने ताविज लड़का उसने शिर्क किया तो इस ठीज में efने ताविज की तमाइम अच्सान को मुतलगर शिर्क बतलाया है कि जिसने तावीज लटकाया उसने शिर्क किया एक दूसरी हदिर से अल्लाहिक नभी स्लेख सल्म की कि इन्नरुका वत्तमाईम वत्तेवला शिर्कुन कि रुकिया और तावीज और तेवला ये सब शिर्क हैं रुकिया कहते हैं जो है जार फूब को तो कोई ऐसी जार फूब जो कुरानों सुन्नत के इलावा किसी चीज से हो शिर्किया अज़कार या शिर्किया कलिमात के जरिया से हो तो वो रुकिया या जार फूब शिर्क है और तमाइम तावीज को कहते हैं तावीज लटकाना शिर्क है और तेवला ये जादू की एक गिस्म है ये भी शिर्क है तो अल्लाह कि नभी ने इन सारी चीजों को शिर्क बतलाया अब रुकिया जैसा कि मैंने बतलाया कि वो रुकिया जो कुरान के इलावा किसी शिर्किया कलिमात के जरिया से अगर रुकिया किया जाए तो वो शिर्क है हाँ अलबता रुकिया के लिए इस्तिस्ना आई है ख़दीश में अल्लाह करेमी सब्सक्राइब रिशाद फर्माते हैं कि ला बासा बिर्रुका मा लम तकूँ शिर्कन यानि उस रुकिया के करने में कोई हर्ज नहीं है जो शिर्क ना हो अब वो कौन सा रुकिया है जिसके करने में कोई हर्ज नहीं है और जो शिर्क नहीं है वो रुकिया यह है कि पुरान की आयतों को पढ़ करके फूका जाए मरीज पर या जिसको परेशानी है उस पर दम किया जाए या पानी पर दम करके उसको पिया जाए या जो अज़कार और आउराद अल्लाहिक नभी स्वासले से वारिद हुए है वो अज़कार और आउराद पढ़ करके मरीज के जिसम पर या पानी में फूंकर या किसी और चीज में फूंकर के उसको इस्तिमाल किया जाए तो वो रुकिया जायज है और वो रुकिया जायज नहीं है जो इन चीजों के अलावा शिर्किया कलिमात वगरा के जरिया से होता है अलबता तमाइम की सारी किसमे यानि तावीज की सारी किसमे हرام हैं और शिर्क हैं क्योंकि تمयाः को तमाइम को अल्ला के रबी स्लाव सल आध में मुतलख तोरसे शिर्क बतलाया है और उसमें कोई शिस्तना नहीं है चाहए वो पुराल की आयत के जरीया हो या किसी और चीज़ के जरीया से हो तावीज की सारी ही अफसाम शिर्क हैं इसलिए तावीज लटकाना हदीश के रूँ से सरी हदीशे मुझूद है इस बाग में कि वो शिर्क है और वो खराम है अब आपने यहां पर एक श्काल ये बयान किया है कि बाद लोग ये कहते हैं कि हम तावीज बनाते हैं आखर में उसमें कुरान ही तो लिखते हैं तो कुरान को लिखना ये जो है गलत कैसे हुआ कुरान अल्लाह का कलाम है और एक अच्छी चीज़ को लिख करके लटकाना ये गलत कैसे हुआ ये बहुत तारी लोग कहते हैं पहले बात तो इसमें यह गोरों डायों जो की दीन को लाने वाले हैं जब उन्हों ने उसको शिर्प कराज दिया तो हम उसमें कोई ताविल और तوج़ए नहीं ढूड़ेगे बल्कि उस पर आमना और सब्दक्न देंगे अगर कोई आदमी ये कहें कि मैं रुकू के अंदर कुरान पढ़ने से मना किया गया है तो अगर कोई आदमी ये कहें कि मैं रुकू के अंदर कुरान पढ़ने से मना किया है तो कुरान पढ़ने के मकामात हैं और वो तरीके हमें आल्ला है उसके रसूल स्लाव सल्में बतलाए है जिन जग हो पर जिन तरीकों से कुरान पढ़ने को मना करार दिया गया है उन तरीकों से हम नहीं पढ़िए इसलिए कि दीन ये हमारी तुरफ से नहीं है दीन ये llaः और उसके रसूल की दुर्से है ल्ला है उसके रसूल जैसा टारीक पहें बतलाएंगे वही दीन है तो जब Allah है और उसके रसूल में मना कर दिया कि नमाज में फला फला मुकाम पर आपको presa कौरान में नहीं पढ़ना है तो हमें वहां कौरान नहीं पढ़ना है हाला कि नमाज ये अबादत है और कौरान का क्लाम है अब गो यह कहे कि कि हम रुकू के अंदर कुरान पढ़ेंगी, तो एसunde कैसे हो जाएगा, क्यूकि Allah X.N. ने उस से मना किया है, रुकू के अंदर और सज्दा के अंदर कुरान के अंदर करने ने से, जबकि कुरान एक अच्छी चीज़ है, اللہ کا کلام ہے لیکن وہاں پر منع کیا گیا उसी तरह से हर वो मकाम जहां पर कुरान को पढ़ने से या कुरान को इस्तेमाल करने से हमारी शरीयत में मना किया हम वहाँ पर नहीं पढ़ेंगे या वहाँ पर उसका इस्तेमाल नहीं करेंगे तो इसी तरह से जब कुरान को लिख करके लट्काने से अलाह के वे नहीं से मना किया तो हम यह नहीं कह सकते कि कुरान ये flame है अच्छी चीज है उसको लट्काने में क्या हर आजए ऐसा कहना ये गद्याद दूस्त नहीं है जब कि नहीं अटान कर दिया तो खलास मना कर दिया अब हमें उसे नहीं करना है बलकि उसको खलस समझना है उसको शिर्क समझना है उसको हराम समझना है क्योंकि दीन के अखकाम बयान करने वाले हमारे नभी सल्वासलें हैं हमारी तरफ से दीन नहीं है बलकि दीन को जो लाने वाले हैं वो हमें बत पक्राइब के लिए उन्हें आपने ही जाओं आपके सवाल का जवार दिया जैसा की मैंने जवाब के शुरू में आपके सवाल का जवाब है। सब्सक्राइब करें आपके इस चैनल को और बेहतर बनाने के लिए आपका साथ जरूरी है